हेलो दोस्तों, आ चुके हैं और एक नया ट्यूटोरियल वीडियो लेकर। तो आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही ज़्यादा स्पेशल। तो आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं कि कैसे आप H D R C C effect create कर सकते हो आप अपने Alight मोशन ऐप से कुछ अलग ही तरीके से। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए चलेंगे हम Alight मोशन एप्लीकेशन पे। अगर आज का वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना यार। सिंपली हमें Alight मोशन एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। फिर बीच में हमें ग्रीन कलर का प्लस आइकन दिखेगा, उस पर टैप करेंगे और nine is to sixteen ratio पे क्रिएट प्रोजेक्ट पे चले जाएंगे, ठीक है। फिर से हमें ग्रीन कलर कलर का प्लस आइकन दिखेगा, उस पर टैप करेंगे और मीडिया पे चले जाएंगे और आपको आपका वीडियो ले लेना है, ठीक है। फिर से क्या करेंगे, हमें प्लस आइकन दिखेगा, उस पर टैप करेंगे और इधर से स्क्वायर शेप ले लेंगे, चूज़ कर लेंगे और इसको खींच के कुछ इस तरीके से फुल स्क्रीन कर लेंगे, ठीक है। फिर क्या करेंगे, इफेक्ट वाले ऑप्शन पे जाएंगे, ऐड इफेक्ट पे जाना है और इधर सर्च करना है सी ओ पी, तो कॉपी बैकग्राउंड आ जाएगा, उस पर टैप करेंगे और स्टैंडर्ड सेटिंग पे कर देंगे, ठीक है। सिंपली इधर से बैक करेंगे, फिर से ऐड इफेक्ट पे जाएंगे और हमें सर्च करना है जी ए, तो ऊपर में आ जाएगा गॉसियन ब्लर, उस पर टैप करेंगे और स्टैंडर्ड सेटिंग पे कर देंगे, ठीक है। गॉसियन ब्लर पे फिर से टैप करेंगे और इसका स्ट्रेंथ कुछ कर देंगे टू हंड्रेड ट्वेंटी कर देंगे, ठीक है। फिर सिंपल इधर से बैक करेंगे, फिर से ऐड इफेक्ट पे जाएंगे और ऊपर सर्च करेंगे ई एक्स ई एक्स, तो एक्सपोजर एंड गामा आ जाएगा ऊपर में, उस पर टैप करेंगे, सिंपल स्टैंडर्ड सेटिंग पे करेंगे। फिर जाएंगे एक्सपोजर एंड गामा पे टैप करना है और इसको माइनस कर देना है सेवेंटी तक, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से माइनस सेवेंटी कर देना है आपको और गामा को कर देना है वन वन पॉइंट वन हंड्रेड कर देना है, ठीक है। वन पॉइंट वन हंड्रेड कर देना है। फिर ऑफसेट को कर देना है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पॉइंट फाइव कर देना है, ठीक है। ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव ऐसा कर सकते हो। सिंपली इधर से बैक करना है, फिर से ऐड इफेक्ट पे जाना है और ऊपर सर्च करना है एच आई, तो हाईलाइट एंड शेडो आ जाएगा ऊपर में, उस पर टैप करेंगे, स्टैंडर्ड सेटिंग पे करेंगे, हाईलाइट पे टैप करना है, फिर हाईलाइट को कुछ कर देना है टू हंड्रेड परसेंट तक और शेडो को करना है आपको सिंपली करना है वन हंड्रेड फिफ्टीन कर दिया मैंने। सिंपली इधर से बैक करेंगे, फिर जाएंगे ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी पे और ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी पे जाने के बाद नीचे हमें डिफरेंस दिखेगा, उस पर टैप करेंगे और इधर से सबस्टैक कर देंगे, ठीक है। अभी क्या करना है, हमें सिंपल स्क्रीन पे टैप करना है, प्लस वाले आइकन पे टैप करना है, फिर से स्क्वायर शेप ले लेना है, ठीक है। इसको खींच के बड़ा करेंगे, फिर जाएंगे कलर एंड फील पे। कलर एंड फील पे जाने के बाद वाइट कलर चूज़ कर लेंगे सिंपल इधर से इधर से फिर से बैक कर लेना है हमें, फिर जाना है ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी पे, ठीक है। फिर जाना है हमें कॉन्ट्रास्ट पे, कॉन्ट्रास्ट पे जाने के बाद ओवरलेयर कर देना है, ठीक है। फिर हमारे मतलब वीडियो पे ब्राइटनेस भी सिंपली आ जाएगा, ठीक है। फिर क्या करेंगे, इन दोनों लाइनों पे टैप करना है सिंपली इधर से और एंड तक चले जाना है वीडियो के और इस इधर से फिल कर देना है, ठीक है।
तो पूरे वीडियो पे अप्लाई हो जाएगा हमारा, ठीक है, H D R C C effect. फिर क्या करना है हमें, अब सिंपली हमें वीडियो के लाइन पे टैप करना है और इधर से चले जाना है इफेक्ट पे, ऐड इफेक्ट पे जाना है, नीचे उतर पे चले आएंगे, ठीक है। उतर पे आने के बाद हमें दूसरा वाला चूज़ कर, कर लेना है चैनल, चैनल रैंप, ठीक है। फिर करेंगे स्टैंडर्ड सेटिंग पे और सेकंड वाला लाइन जी से कर देंगे वाई पे, ठीक है। वाई पे करने के बाद और भी ज़्यादा मतलब अट्रैक्टिव इफेक्ट आ जाएगा हमारे वीडियो पे। फिर क्या करेंगे, सिंपली स्क्रीन पे टैप करना है, बैक करना है और फिर से प्लस वाले आइकन पे टैप करना है और इधर से स्क्वायर शेप ले लेना है, ठीक है। इसको खींच के बड़ा कर देंगे। फिर जाने जाएंगे कलर एंड फिल पे, फिर से वाइट कलर ले लेंगे, ठीक है। सिंपली इधर से बैक करेंगे, ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी पे आएंगे और कॉन्ट्रास्ट पे जाके ओवर लेयर कर देंगे, ठीक है। सिंपली इधर से इसका ओपेसिटी कुछ कम कर देंगे थोड़ा सा, हम्म, इसको दिया है क्योंकि ब्राइटनेस थोड़ा सा कम लग रहा था हमें, इसलिए ब्राइटनेस को दे दिया है, ठीक है। फिर क्या करेंगे, सिंपल इस, इस पर टैप करेंगे और एंड तक चले जाएंगे और इधर से फुल कर देंगे, फुल स्क्रीन, ठीक है। अभी देख सकते हो पूरा इफेक्ट अप्लाई हो चुका है, ठीक है। तो मैं आपको प्ले करके दिखा दूंगा। इधर से सिंपली हमें सेव कर लेना है वीडियो को, क्योंकि इधर प्ले करेंगे तो सही से नहीं आएगा, लैग करता है हमारा Alight मोशन एप्लीकेशन, ठीक है। तो सिंपली हमें इधर से सेव कर लेना है, एक्सपोर्ट कर लेते हैं। आज का वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को subscribe and like and share ज़रूर करना वीडियो को, ठीक है।